Hi everyone, welcome to my channel Asha's lifestyle. आज हम शेयर करेंगे पांच तरीके का dhokla और कुछ dhokla मैंने अवन में ट्राई किया और कुछ हम कढ़ाई या गैस में, जैसे भी जो भी बर्तन में आप बनाते हैं, कुकर कढ़ाई में या फिर dhokla का जो वो साँचा आता है उसमें बनाते हैं वो भी चलेगा। बट अभी मैं दोनों मेथड से आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। अवन में किस तरीके से बनता है, मतलब हम बेक कैसे करते हैं ढोकले को, और गैस पे किस तरीके से बनता है वो भी मैं शेयर करूँगी। और मैंने suji ka dhokla भी आगे शेयर करा और इडली स्टाइल में भी dhokla शेयर करा है। तो चलिए हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, बहुत ही अच्छी ये वीडियो है because इसमें पाँच तरीके के ढोकले मैं आप लोगों सबको बताने वाली हूँ, इनो के साथ भी और बेकिंग सोडा के साथ भी, और वो जो हमारा नींबू का सत आता है हमने उसके साथ भी बनाया, तो उसके साथ भी। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। पांच तरीके के बहुत ही अच्छी और हेल्दी रेसिपी है ये। तो चलिए एंड तक ज़रूर देखना। हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पे वीडियोस। तो चलिए आज हम शेयर करेंगे यहाँ पे आपके साथ dhokla, वो भी अवन में। अवन में किस तरीके से बेक किया जाता है वो इसमें बताऊंगी। सबसे पहले हमें मोल्ड को रेडी कर लेना है, इसे हम घी से ग्रीस कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे अवन को प्री हीट में रख देंगे। तो अवन को हम प्री हीट करेंगे 180 डिग्री सेल्सियस में 10 मिनट्स के लिए। वही सेम जैसे कि हम केक के लिए करते हैं तो वैसे ही सेम टेम्परेचर हमें रखना है। उसके बाद हम यहाँ पे बाउल और छन्नी ले लेंगे। छन्नी इसलिए because यहाँ पे जो भी हमारा मटेरियल होता है, जो इंग्रेडिएंट्स होता है, उसको हमें छानना ज़रूरी है, तभी हमारा dhokla बहुत ही स्पंजी बनेगा। तो यहाँ पे हमने लिया है एक कप बेसन पहले, और बेसन को हम अच्छे से छान लेंगे। उसके बाद आधा कप बेसन मैंने और डाल दिया, मतलब टोटल करीब करीब हमने यहाँ पे डेढ़ कप बेसन ले लिया। बेसन को हम अच्छे से छान लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे दो से तीन चम्मच चीनी, थोड़ी सी पिंच भर हल्दी, और इन सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा ऑयल, एक चम्मच। इसके बाद हम यहाँ पे एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल अगर आपको लगे तो आप दो चम्मच भी डाल सकते हैं, अगर आपके पास छोटी चम्मच है तो। और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम यहाँ पे डालेंगे पानी। पानी उसी सेम कप या कटोरी से लेंगे जिससे हमने बेसन लिया था। और अभी हम यहाँ पे पानी थोड़ा थोड़ा डालकर बैटर को मिक्स करेंगे। एक साथ पानी नहीं डालना है। एक तो बैटर हमारा गीला हो जाएगा, दूसरा ये कि हमारे बैटर में काफ़ी सारे लम्स पड़ जाएंगे, फिर हमारा बैटर अच्छा स्मूथ नहीं बनेगा। इसलिए थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और हम मिक्स करते जाएंगे तो हमारा बैटर एकदम परफेक्ट बन जाएगा। और बैटर हमें किस तरीके का बनाना है, जैसे हम केक का बैटर बनाते हैं बेक करते करने के लिए, वैसे ही हमें बैटर बनाना है। तो ये बहुत ही अच्छा बेक होएगा, ज़्यादा पतला बैटर हमें नहीं करना है इसका। तो बस मैंने बैटर एकदम परफेक्ट बना लिया था। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे एकदम वन हाँ वन फोर टी स्पून जो छोटी वाली चम्मच आती है ना, वो हमने बेकिंग सोडा डाला है और यहाँ पे हमने डाल दिया इनो। इनो एक जो आता है हमारा पैकेट वो, या फिर एक बड़ी चम्मच डाल सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं तुरंत ही हमारा बेसन में ये तीनों चीज़ें रिएक्ट करेगी और लास्ट में थोड़ा सा नींबू का रस डाल देंगे। देखिए कलर चेंज हो गया है बेसन का, जो हमारा सोडा और इनो है वो रिएक्ट कर गया है। और अब हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे मोल्ड में, जो हमने घी से ग्रीस करके रखा हुआ था। तो हमने इस बैटर को ट्रांसफ़र कर दिया है और इसको टैप कर लेंगे ताकि जो बबल्स बने हैं वो नहीं बने, अच्छे से हो जाए हमारे, मतलब जो फूलना होगा हमारा dhokla वो अच्छे से फूल जाए। तो बस इसको टैप कर दिया है और अब हम इसको बेक करेंगे 180 डिग्री सेल्सियस पे 25 से 30 मिनट्स के लिए। बट वैसे तो 25 मिनट्स में हो जाता है, because हम जब स्टीम करते हैं तो 15 से 20 मिनट में हो जाता है, बट बेक करने में 25 मिनट्स लगेंगे। तो 25 मिनट्स हम यहाँ पे सेट कर देते हैं और 25 मिनट्स में इसको बेक करते हैं। तो जब ये हमारा बेक हो जाए तो उसके बाद देखिए कुछ ये इस तरीके से दिखेगा और ये जो क्रैक है मतलब एकदम परफेक्ट बेक हुआ है। क्रैक आना बहुत अच्छा होता है बेकिंग में, तो इसलिए अगर क्रैक पड़ा है मतलब हमारा जो dhokla है वो बहुत ही परफेक्ट बेक हुआ है, प्लस वो अच्छा फूला है, स्पंजी बना है, सॉफ्ट भी बना है। तो चलिए इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद हम इसमें जो हमारा तड़का है, जो हम नॉर्मली dhokla में तड़का लगाते हैं वो तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए dhokla काफ़ी सॉफ्ट लग रहा है। और अब हम यहाँ पे तड़का बनाते हैं। तो कढ़ाई में हमने डाल दिया है थोड़ा सा तेल और उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे दो हरी मिर्च और करी पत्ता और थोड़ी सी चीनी, क्योंकि हमें जो पानी होता है वो खट्टा मीठा बनाना और ये पानी और नींबू का रस है। तो ये सारी चीज़ें। और लास्ट शुरू में हमें सबसे पहले डालना है राई या सरसों, जो भी आपके पास है आप वो डाल सकते हैं। तेल गर्म हो जाने के बाद और उसके बाद हम यहाँ पे उसे थोड़ा चटकने देंगे। जब वो अच्छे से पक जाए तो हम डालेंगे करी पत्ता, उसके बाद हम डालेंगे तड़का में हरी मिर्च और उसके बाद हम डाल देंगे नींबू और पानी का जो हमने घोल किया था वो और चीनी। ये सारी चीज़ डालने के बाद इसको एक बार उबलने देंगे, चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाने देंगे। तो जब ये हमारा हो जाए तो हम इसको गैस ऑफ कर देंगे, इसको हल्का सा नॉर्मल टेम्परेचर में होने देंगे और इसके बाद हम इसे हमारे dhokla में डालेंगे। तो यहाँ जब तक वो थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर होता है तो हम अपने dhokla को पीस में कट कर लेते हैं। तो इस तरीके से आप चाकू से कट कर लीजिए। देखिए कितने ईजिली कट रहा है, काफ़ी सॉफ्ट dhokla बना है हमारा। तो इसको हम एक बार कट कर लेते हैं अच्छे से। तो ये हमने पीसेस में कट कर लिया है। अब मैं आपको इसको दिखाती हूँ अंदर से इसका लेयर कैसा आया है, कैसे बेक हुआ है हमारा dhokla. तो ये देखिए काफ़ी स्पंजी और जाली भी आई है इसमें, काफ़ी अच्छा बेक हुआ है ये और बहुत ही यमी लग रहा था खाने में। तो इसको बेक कर दिया है। अब ये थोड़ा सा ठंडा भी हो गया है। तो अब हम इसमें जो हमारा तड़का है वो नॉर्मल रूम टेम्परेचर में आ गया है, तो इसको हम इस पर डाल देंगे ऊपर में। और जब इसमें ये तड़का जाएगा तो जो हमारा dhokla का फ्लेवर है वो बहुत बढ़ जाएगा, एकदम दो गुना हो जाएगा। और आप इसको फिर गर्मा गर्म इसको चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं।
और इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए या फिर आप रख के स्टोर करके भी रख सकते हैं, शाम तक, इवनिंग तक खा सकते हैं। ज़्यादा दिन इसको स्टोर नहीं किया जाता, चौबीस घंटे से ज़्यादा ये ख़राब हो जाता है, तो इसको आप तुरंत ही खाएंगे तो ज़्यादा बेटर है। और बस यहाँ पे हमने ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया और आप देख सकते हैं मैंने इसको प्लेट में डाल दिया है, मतलब सर्व कर दिया है। कितना यमी लग रहा है ये, बहुत ही डिलीशियस बना था। बेक करके भी आप dhokla बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा बनेगा और ये थोड़ा सा हमारे लिए ईजी काम होता है, तो आप बेक कर सकते हैं इससे। और बस फिर उसके बाद इसी तरीके से आप बेक करके बनाइए, ये भी बहुत अच्छा बनता है। मैंने ट्राई करा है, गारंटी है कि ये अच्छा बनेगा। और ये मैंने धनिया पत्ती की ग्रीन चटनी बना दी और इसे बहुत यमी लगता है। तो चलिए हम यहाँ पे अपनी सेकेंड रेसिपी ट्राई करते हैं। और ये हमारी फर्स्ट dhokla recipe थी और ये कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी साथ साथ बताते जाइएगा कि आपको कौन सी वाली रेसिपी ज़्यादा अच्छी लगी। और अगर कुछ डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगी। तो ये dhokla अगर आप लोग को अच्छा लगा तो आप ज़रूर बताइएगा। तो चलिए हमारी यहाँ पे सेकंड रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं और हमने तो ये बिल्कुल फिनिश कर दिया था, सब ख़त्म हो गया था एक बार में ही। तो ये हमारा था बेसन का फर्स्ट dhokla. इसमें ना ही हमने दही यूज़ किया था और ना ही कोई सूजी वगैरह मिक्स करी थी। तो ये सिंपल बेसन का dhokla था जो कि हमने बेक करके बनाया था। और मैं इसी की सेम रेसिपी आपके साथ स्टीम वाली जो गैस में हम बनाएंगे वो भी शेयर करूँगी। आप आगे इस वीडियो में ज़रूर बने रहिए, मतलब इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। आप लोग से रिक्वेस्ट है, बहुत ही अच्छी वीडियो लेके आई हूँ मैं आप लोग के लिए। Dhokla की पांच टाइप की वैरायटी लेके आई हूँ, किस तरीके से आप इसे बनाएंगे वो बहुत ही डिटेल में मैं शेयर करने वाली हूँ, तो आप इसे एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए हम यहाँ पे अपनी सेकेंड रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमें उसके लिए चाहिए एक बाउल और उसके बाद हम यहाँ पे ले लेंगे बेसन। तो बेसन हमने एक कप लिया है और सूजी हमने एक कप ली है, मतलब दोनों सेम क्वांटिटी में लिया है। उसमें हम डाल दिए टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और यहाँ पे डाल देंगे तीन चम्मच चीनी, थोड़ी सी पिंच पर हल्दी और इसके बाद हम और हल्दी के बाद हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च। इन सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा ऑयल, मतलब एक बड़ी चम्मच के करीब हम यहाँ पे ऑयल डालेंगे और आधा नींबू का रस डालेंगे। और इन सारी चीज़ों को एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इस जो रेसिपी है जो मैं बोल रही हूँ आप उसको एकदम ध्यान से सुनिएगा, because इसमें थोड़ा सा भी गड़बड़ मतलब हमारा dhokla परफेक्ट नहीं बनेगा, इसलिए बहुत ही ध्यान से सारी रेसिपी सुनना। थोड़ा सा अदरक डाला है टेस्ट के लिए, आप यहाँ पे थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, बट मैंने लाल मिर्च डाल दी थी पहले ही। तो बैटर हमारा ये बन गया है और थोड़ा सा पानी डालना आपको, ज़्यादा नहीं डालना। और हम इसको थोड़ी देर रेस्ट के लिए रखेंगे 10 से 15 मिनट के लिए, जब तक हम यहाँ पे स्टीम के लिए पानी ढक कर रख दिए गर्म होने के लिए। और 10 से 15 मिनट बाद आप देख सकते हैं सूजी हमारी फूल कर रेडी होगी, सूजी और जो बेसन का घोल था। तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा और एक चम्मच बड़ी वाली इनो।
और इसमें थोड़ा सा हम डाल देंगे पानी और बस इस बैटर को हम जल्दी जल्दी मिक्स करेंगे और इसे कंटिन्यूसली आपको 30 सेकंड के लिए मिक्स करना है ताकि जो हमारा सोडा और जो इनो है वो तुरंत बेसन में रिएक्ट करे। देखिए रिएक्ट करते ही इसका कलर कितना अच्छा आ गया है, एकदम कलर चेंज हो गया है। तो बस अब हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे इडली वाले सांचे में, because ये जो अभी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये हमारी इडली स्टाइल Dhokla है, तो इसलिए हम इसे इडली सांचा बना रहे हैं because ये हमारा इडली स्टाइल Dhokla है और इसकी रेसिपी भी थोड़ी सी डिफरेंट है। आपने देख लिया हमने इसमें सूजी मिक्स किया है और इसे थोड़ा रेस्ट पे दिया है, तो ये रेसिपी थोड़ी सी अलग है फर्स्ट वाली रेसिपी से। तो इसको सारे मोल्ड को हमने फिल कर दिया है और अब यहाँ पे हमारा पानी भी बॉयल हो चुका है अच्छे से। हम इसको स्टीम करेंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए, तो हम इसको ढक देते हैं और पंद्रह से बीस मिनट बाद आप देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा Dhokla फूल कर रेडी हो गया है, एकदम सॉफ्ट एंड स्पंजी लग रहा है। थोड़ी देर हम इसको रूम टेम्परेचर में ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद इसको हम डीमोल्ड कर लेंगे। देखिए डीमोल्ड करने के बाद कितना अच्छा शेप भी आया और कितना अच्छे से सॉफ्ट बना है ये Dhokla हमारा। देखने में बहुत ही tasty लग रहा है। आप बिल्कुल इसको ऐसे भी खा सकते हैं चटनी वगैरह के साथ, बट मैं डालूंगी इसमें तड़का। और ये मेरी सारी ढोकले वाली जो इडली है वो बन चुकी है। देखिए कितनी सारी बन गई है। थोड़े से मैंने इसमें जो यूज़ किया था बैटर हमारा, उसमें भी काफ़ी सारी इडली बन के तैयार हो गई थी। और अगर आपको कभी जब बहुत ही जल्दी और एकदम जल्दी में आपको कुछ इस इवनिंग स्नैक्स या ब्रेकफास्ट बनाना है तो आप ये बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा ऑप्शन है ये और बहुत ही जल्दी बन जाता है। इसके ऊपर हमने तड़का डाल दिया। तड़का सेम वही प्रोसेस से बनता है, तो तड़का मैं आपको बार बार नहीं बताऊँगी। तो यहाँ पे तड़का डाल दिया। अब इसको आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए ग्रीन चटनी के साथ या कोई भी चटनी के साथ। बहुत यमी लगता है। आप बिना चटनी भी खाएंगे तो क्योंकि इसमें तड़का चला गया तो बहुत ही यमी लगता है, ऐसे भी खा सकते हैं। तो सिंपल मैंने इसको ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर दिया, ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है। तो ये जो हमारी इडली स्टाइल Dhokla है ये भी बहुत यूनिक और अच्छी रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बन जाती है, प्लस बहुत ही हेल्दी है because हमने इसमें बेसन और सूजी दोनों यूज़ किया है। बच्चे भी बहुत शौक से खाते हैं। आप इसे, इस रेसिपी को बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, बहुत ही अच्छा आइडिया है। बच्चे इसे सॉस के साथ भी खा सकते हैं और इसको आप अगर अपने फैमिली में किसी को भी बना के खिलाएंगे, बड़े या छोटे, सब बहुत पसंद करने वाले हैं और बहुत ही तारीफ़ करने वाले हैं आपकी। आप इसके अंदर का टेक्सचर भी देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा जालिया है और काफ़ी अच्छा सॉफ्ट बना है। तो चलिए हम यहाँ रेसिपी स्टार्ट करते हैं हमारी थर्ड वाली। तो यहाँ थर्ड रेसिपी के लिए हमने ले ली है सूजी डेढ़ कप, because जो अभी हम Dhokla बना रहे हैं वो हमारा suji ka dhokla है। तो नमक डाल दिया टेस्ट के अकॉर्डिंग, चीनी डाल देंगे हम यहाँ पे सेम वही तीन चम्मच। तीनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे सूजी हमने डेढ़ कप लिया, आप देख सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे suji ka dhokla शेयर कर रहे हैं। उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे दही। दही को हमने फैट लिया अच्छे से।
और हमने दही डाला है यहाँ पे एक कप मतलब हमने सूजी डेढ़ कप ली है, दही एक कप डाला है हमने यहाँ पे। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ऊपर से आप इसमें पानी से इसका घोल बना सकते हैं। तो हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि बैटर हमारा गाढ़ा था, दही हमें एकदम लिमिटेड ही डालना है, ज़्यादा दही से बहुत ज़्यादा खट्टापन आ जाएगा, इसलिए दही ज़्यादा नहीं डालते हैं। इसके बाद पानी से हमने इसका बैटर एकदम मैनेज कर लिया है और अब हम इसको रेस्ट पे रख देंगे वही 10 से 15 मिनट के लिए। अगर हम कोई भी dhokla या इडली में सूजी यूज़ करें तो उसको थोड़ा रेस्ट पे रखना ज़रूरी है, because सूजी को फूलने में थोड़ा 10 से 15 मिनट टाइम लगता है, इसलिए हम इसको रेस्ट पे रखेंगे। 15 मिनट बाद हम इसमें डालेंगे ऑयल एक चम्मच, उसके बाद डालेंगे आधा नींबू का रस और इससे जो नींबू के रस से थोड़ा खट्टा बनाता है, मतलब dhokla का फ्लेवर आता है, इसलिए नींबू डालना ज़रूरी है। और नींबू का रस और ऑयल डालने के बाद इस पर थोड़ी सी मैंने डाल दी है हरी मिर्च कटी हुई, बारीक काट लेंगे हम हरी मिर्च को। और इसके बाद हम डाल देंगे यहाँ पे थोड़ा सा अदरक, चूँकि अदरक को मैंने अच्छे से कीस लिया है बारीक बारीक, तो अदरक डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार। और बैटर हमारा थोड़ी देर फूल चुका है तो लास्ट में अब हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा और एक चम्मच इनो, सेम वही जैसे कि पिछले में डाला था। और थोड़ा सा पानी डाल के इस बैटर को हम अच्छे से फटाफट 30 सेकंड के लिए जल्दी जल्दी घुमाएंगे ताकि जो हमारा सोडा और इनो है वो रिएक्ट कर जाए और सूजी फूल जाए। तो देखिए सूजी फूल कर ज़्यादा हो गई है, गाढ़ी भी हो गई है। तो यहाँ पे हमारा बैटर रेडी हो गया और गाढ़ा लगे बैटर तो थोड़ा सा पानी आप यहाँ पे डाल सकते हैं मैनेज करने के लिए बैटर को। तो यहाँ पे हमारा बैटर एकदम परफेक्ट बन गया, आप देख सकते हैं। तो बस इसको हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तो क्योंकि हमने पानी डाला है। और इसके बाद हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे, जो कि हमने प्लेट में घी लगा के अच्छे से इसको ग्रीस करके रखा था, उसमें हम बैटर को ट्रांसफ़र कर देंगे। यहाँ मैं जो dhokla बना रही हूँ कढ़ाई में बना रही हूँ, और जो कि हम स्टीम करेंगे उसको प्लेट में, बड़ी सी थाली जो होती है ना हमारी, उसमें डाला है स्टीम करने के लिए। पंद्रह से बीस मिनट हम इसे स्टीम करेंगे और पंद्रह से बीस मिनट बाद स्टीम करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा dhokla कितना अच्छा सूजी का फूल कर रेडी हो गया है। इसको थोड़ी देर हम ठंडा करेंगे रूम टेम्परेचर में, फिर कट कर लेंगे अच्छे से जो भी पीस में आपको कट करना हो। तो dhokla हमारा कट हो गया है, इसके ऊपर हम डाल देंगे तड़का। सेम वही जैसे प्रोसेस हम तड़का रेडी करते हैं, वही नींबू और पानी और चीनी वाला जो घोल होता है वो। और इसमें ऊपर थोड़ा सा हम हरा धनिया डाल देंगे और इसको सर्व करेंगे वही ग्रीन चटनी या कोई भी जो अदर चटनी आपको पसंद हो। आप dhokla का टेक्सचर देख सकते हैं, मैंने जो निकाल के दिखाया है, देखिए अंदर कितना अच्छा फूला है, बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी बना है। और ये जो suji ka dhokla है ये बेसन के ढोकले से भी बहुत ही लाजवाब लगता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही हेल्दी है, बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छा है। अगर बच्चों को सूजी खिलाने हैं आपको तो आप इस तरीके से खिला सकते हैं। उपमा से बच्चे बोर हो जाते हैं तो आप suji ka dhokla बना देंगे तो बच्चे बहुत ही शौक से खाएंगे और बच्चे क्या घर के बड़े भी बहुत शौक से खाएंगे, उनको बहुत यमी लगने वाला है। प्लस आप इसको टिफ़िन में भी दे सकते हैं। बहुत ही हेल्दी रेसिपी, बहुत ही जल्दी बन जाती है, ज़्यादा हमें इसमें मेहनत नहीं करनी है और घर में जो रखे सामान है उसी से हम इसे बना सकते हैं।
तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी आप मुझे ये भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। हर एक रेसिपी के लिए कमेंट कीजिएगा, मुझे अच्छा लगेगा अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो। तो यहाँ पे हमारी ये रेसिपी हो गई है, हम इसे खाते हैं और इसको इंजॉय करते हैं। और आपके लिए मैं लाती हूँ इसके बाद फोर्थ रेसिपी, जो हमारी फोर्थ रेसिपी dhokla recipe है, वो भी काफ़ी ईजी और अच्छी रेसिपी है और वो भी थोड़ी सी डिफरेंट स्टाइल में है। तो चलिए हम यहाँ पे शेयर करते हैं हमारी फोर्थ रेसिपी। तो यहाँ पे हमने ले लिया एक बाउल और छन्नी और यहाँ हम ले लेंगे बेसन एक कप और इस बेसन को हम अच्छे से छान लेंगे। तो बेसन को हमने छान लिया है अच्छे से। इसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे नमक, डाल दिया हमने टेस्ट के अकॉर्डिंग। उसके ऊपर हम डाल देंगे दो से तीन चम्मच चीनी। दो से तीन चम्मच चीनी एकदम कॉमन है, एक कप में दो से तीन चम्मच चीनी जाएगी ही। और नमक डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ी सी पिंच भर हल्दी। अगर आपको dhokla में येलो कलर देना है तो थोड़ी सी पिंच भर हल्दी और थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है मैंने। और यहाँ पे हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो देखिए हमारा ये पे ड्राई इंग्रेडिएंट्स हो गया है। और अब हम यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच ऑयल। और ऑयल डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर से थोड़ा सा हमने अदरक भी डाला है पीस कर। अदरक से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं डालना हो तो आप इसे मत डालिएगा, स्किप कर दीजिएगा। इसके बाद हम यहाँ पानी से घोल कर लेंगे। तो मैंने इसे पानी से घोल कर दिया है। और पानी से जब हम इसे घोल करेंगे तो हमें पानी थोड़ा थोड़ा करके डालना है। एक बार में कभी भी हमें पानी नहीं डालना है, because या तो हमारा बैटर गीला हो जाएगा या तो हमारे लम्स पड़ जाएंगे बैटर में काफ़ी सारे, तो जो हमारा dhokla है वो टेक्सचर बिगड़ जाएगा उसका। तो पानी धीरे धीरे करके मैंने इसको बैटर को मैनेज कर लिया है। और लास्ट में हमने डाल दिया नींबू का रस, एक चम्मच भर के, मतलब आधा नींबू के करीब हमने यहाँ पे रस डाल दिया। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा हो गया है बेसन का बैटर बनकर रेडी हो गया है। थोड़ी सी लाल मिर्च और डालेंगे because मैंने इसमें हरी मिर्च नहीं डाली है। लास्ट में हम डाल देंगे इनो और बेकिंग सोडा। तो यहाँ पे हम हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा डाल रहे हैं। आप नोटिस करना हाफ टी स्पून, हमने वन फोर टी स्पून नहीं डाली है, थोड़ा सा ज़्यादा डाला है बेकिंग सोडा इस बार। और इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और बैटर को तुरंत हमें मिक्स करना है, वो भी थर्टी सेकेंड के लिए कंटिन्यूसली मिक्स करना है। देखिए बैटर का कलर भी चेंज हो गया और हमारा बैटर बहुत अच्छा दिख रहा है, बहुत ही फ्लफी सा हो गया है, तुरंत रिएक्ट भी करता है अगर हम इसे करेंगे। और अब हम इसे बेक करेंगे इसमें, जो कि हमारा कप केक का मोल्ड है उसमें। और इस बार जो अभी है वो हम गैस में नहीं बना रहे, उसे हम अवन में बनाएंगे बेक करके, बट थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल में। हमने इसे कप केक वाले मोल्ड में घी इस तरीके से या ऑयल को ग्रीस कर लेंगे और इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। जो नीचे डिज़ाइन दी हुई है आप देख सकते हैं फ्लावर जैसी, वो शेप आएगा हमारे dhokla में और बहुत ही यूनिक लगेगा। अगर आप बच्चों को खिलाते हैं इस तरीके से तो बच्चे भी शौक से खाएंगे, अगर नहीं खाते because इसमें बहुत अच्छी डिज़ाइन बन जाएगी। बच्चे डिज़ाइन चेंज करके मतलब दो तो बहुत अच्छे से शौक से खा लेते हैं। इसको हम फटाफट से ग्रीस कर लेंगे हमारे इस मोल्ड को। अच्छे से ग्रीस करना है ताकि हमारा dhokla चिपके नहीं, because ये छोटी छोटी सी जो डिज़ाइन है इसमें dhokla चिपक गया तो सारा शेप की ऐसी तैसी हो जाएगी। तो इसलिए इसको अच्छे से ग्रीस कर लिया। अब एक एक चम्मच करके इस मोल्ड को हम अच्छे से फिल कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं चम्मच से डालूंगी ताकि ये अच्छे से फिल हो जाए। सारे को फिल करने के बाद हम इसको बेक कर लेंगे। वही सेम प्रोसेस से जैसे हम केक बेक करते हैं। 180 डिग्री सेल्सियस पे 10 मिनट्स के लिए हमने इसको प्री हीट करने के लिए रख दिया था और 180 डिग्री सेल्सियस पे 25 मिनट्स के लिए हम इसको बेक करेंगे। और टैप करना ज़रूरी है तो मैंने इसको टैप कर दिया है और अब हम इसको अवन में डाल देंगे। और अवन हमारा अच्छे से प्री हीट हो गया है, बहुत ही अच्छे से ये बेक हो जाएगा। अवन पहले से ही गर्म होना चाहिए तभी हमारा बेकिंग सक्सेसफुल होता है। तो यहाँ पे अवन हमारा एकदम प्री हीट हो चुका था अच्छे से और 20 से 25 मिनट्स के बाद आप देख सकते हैं हमारी ये जो dhokla है, dhokla style cup cake style dhokla बोल सकते हैं आप इसको, ये बहुत ही अच्छा सा बनकर रेडी हो गया। पीछे इसका बैक साइड डिज़ाइन देख सकते हैं, एकदम फ्लावर टाइप आया है और बहुत ही यमी लग रहा है, बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी बना है। इसमें सेम वही हम तड़का डाल देंगे और बस इसको आप गर्मा गर्म चटनी के साथ सर्व कीजिए। तो चलिए हमारी लास्ट और फिफ्थ रेसिपी हम शेयर करते हैं। तो यहाँ पे एक बाउल में हम सबसे पहले लेंगे ऑयल और ऑयल हम यहाँ पे लेंगे दो चम्मच के करीब, दो से या तीन चम्मच आप डाल सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे सेम चीनी, जैसे कि हम चीनी भी इसमें दो से तीन चम्मच लेते हैं dhokla में। तो यहाँ पे हमने डाल दिया है ऑयल और चीनी और इसको अच्छे से हम एकदम लिक्विड वाला इसका जो क्रीमी सा टेक्सचर होता है वो बना देंगे दही से, ऑयल और चीनी से। उसके बाद हम डाल देंगे नींबू का रस और नींबू के रस को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें। और इसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा अदरक और हरी मिर्च, जो कि हमने अच्छे से कीस लिया था। हरी मिर्च को अच्छे से बारीक काट लिया था, बारीक काटेंगे हरी मिर्च को। तो यहाँ पे हमने पाँच से छः इंग्रेडिएंट्स डाल दिए हैं। अब हम यहाँ पे डालेंगे ड्राई इंग्रेडिएंट्स। तो हमने छन्नी ले ली है और बेसन हम डाल देंगे एक कप भर कर। आपके पास अगर कटोरी है तो आप कटोरी से भी इसको मेज़र कर सकते हैं। और इसको हम अच्छे से छान लेंगे। छानने से क्या होता है, हमारा जो dhokla होता है वो बहुत ही जालीदार और सॉफ्ट और स्पंजी बनता है। तो यहाँ पे बेसन को हमने अच्छे से छान लिया है। इसके बाद इसको जो बचा कुचा है हम इसको इस तरीके से मसल कर अच्छे से पूरा बेसन बराबर हमें छान लेना है। इसके बाद पिंच भर हल्दी डालेंगे इस तरीके से चुटकी में लेके। और इसमें हमने डाल दिया है हल्दी। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे ताकि हल्दी हमारे जो बेसन में है अच्छे से मिक्स हो जाए।
ज़्यादा हल्दी डालने से इस पर चटके पड़ जाते जो येलो येलो पड़ते हैं वो। और यहाँ पे हमने अब डाल दिया है थोड़ा सा बेकिंग सोडा और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे अभी बेकिंग सोडा ही डाला है। बेकिंग बेकिंग सोडा डालने के बाद हम इसको पानी से अच्छे से बैटर बना लेंगे। पानी हमें थोड़ा थोड़ा ही डालना है। ये मैंने पांचवी रेसिपी शेयर करी और इसमें बार बार यही बोला है कि पानी हमें थोड़ा थोड़ा डालना है। एक साथ कभी भी आप पानी मत डालेगा, नहीं तो बैटर गीला हो जाएगा, नहीं तो हमारा बैटर ख़राब हो जाएगा, लम्ब्स पड़ जाएँगे बहुत सारे। तो इसको कम से कम हमें एक से दो मिनट एकदम कंटिन्यूसली मिक्स करना है ताकि हमारा जो बेकिंग सोडा है वो रिएक्ट कर जाए इसमें और हमारा जो बैटर है वो थोड़ा सा फूल जाए। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। देखिए बैटर एकदम फ्लफ़ी सा दिख रहा है अब, एकदम क्रीमी सा। और लास्ट में ये बैटर जब एकदम हमारा बन जाए तो हम यहाँ पे इसको ट्रांसफ़र कर देंगे मोल्ड में। ये हमारा केक टिन है, बट हम इसमें dhokla बनाएंगे आज। और ये जो dhokla, जो ये वाली रेसिपी है, ये बहुत ही यमी बनी थी। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी बनती है। क्योंकि देखिए आप बैटर ही देख सकते हैं, एकदम फ्लफ़ी सा बैटर हो गया है फूल कर। तो बस इसको हम मोल्ड में फटाफट से ट्रांसफ़र करके टैप कर लेंगे और अब हम इसको स्टीम कर लेंगे कढ़ाई में। और इस मोल्ड को हम रख देते हैं ढक कर 15 से 20 मिनट के लिए। 15 से 20 मिनट के लिए हम इसको स्टीम करेंगे और आफ्टर फिर 20 मिनट्स आप देख सकते हैं हमारा dhokla कितना अच्छा फूला है। देखिए बिल्कुल क्रैक आ गया, फट गया है, बट ये देखिए अंदर से बहुत सॉफ्ट है, बहुत स्पंजी है। प्लस इसमें जो जाली आई है वो भी बहुत अच्छी आई है। तो चलिए इसको थोड़ा सा हम ठंडा करते हैं और ठंडा करने के बाद इसको डीमोल्ड कर लेते हैं। और डीमोल्ड करने के बाद हम इसे इस तरीके से कट कर लेंगे पीसेस में। तो ये देखिए पीस करने के बाद इतना अच्छा लग रहा है ना, मैंने तो इसको ऐसे ही थोड़ा सा टेस्ट कर लिया था। बाकी अब हमने इसको इस तरीके से पीस कर लिया स्क्वायर शेप में और इसमें हम डाल देंगे तड़का वाला पानी जो खट्टा मीठा हमारा होता है और इससे बहुत अच्छा लगता है dhokla. तो बस यहाँ पे हमने तड़का भी डाल दिया, हमारा dhokla बहुत ही अच्छा बन रहा है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही फ्लफ़ी सा लग रहा है ये। तो बस यहाँ पे आप इसको ग्रीन चटनी या जिसके साथ भी आपको खाना है आप सर्व कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा आज मैंने आपके साथ पांच टाइप की रेसिपी शेयर करी। आप नोटिस करना पांचों रेसिपी थोड़ी थोड़ी डिफरेंट है। एक दो मैंने बेक किया है और बाकी की मैंने स्टीम कर कर बनाई है और सारी रेसिपी काफ़ी डिफरेंट है because उसमें कुछ ना कुछ इंग्रेडिएंट्स कम ज़्यादा या किसी में जैसे सोडा डाला है या किसी में इनो डाला है, इस तरीके से है। तो आप इसे अच्छे से रेसिपी को देखकर फिर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको पांचों में से कौन सी रेसिपी अच्छी लगी है। और मैं इसी तरीका का वीडियो लाती रहूँगी। अगर आपको अच्छी लगी हो रेसिपी तो please like share and subscribe my channel. मिलते हैं फिर ऐसे ही अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।